Hi everyone, welcome back to my channel Literature and Literature. So हम पढ़ रहे हैं Elizabethan age, lecture number 25 है। यूजीसी नेट के लिए ये लेक्चर्स आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेंगे। क्रोनोलॉजी में चल रहे हैं, प्लीज़ क्रोनोलॉजी में ही चलना है। इससे पहले हम बाकी राइटर्स कर चुके हैं, सो पहले आप वो राइटर्स कर लो, फिर यहाँ आना, नहीं तो समझ में नहीं आएगा, क्योंकि मैं रेफरेंसेस भी देती हूँ, जो मैंने पहले पढ़ाया होता है उनका मैं रेफरेंस देती हूँ, फिर आपको नहीं लगेगा पता कि मैं क्या बोल रही हूँ। ठीक है, तो पहले आप पुराने लेक्चर्स देख लो और फिर आप यहाँ आना। ठीक है, तो ऑर्डर ऑफ क्रोनोलॉजी में ये सिक्सटीन्थ एंड सेवनटीन्थ राइटर है। Order of chronology of their date of birth. ठीक है, तो नोट्स प्लीज़ वैसे ही बनाएँ। जब मैं आपके लिए इतना काम आसान कर रही हूँ, सब कुछ क्रोनोलॉजी में बता रही हूँ, आपने सिर्फ उसको नोट्स बनाने या जो भी याद करना है तो आप वैसे ही करो। ठीक है, अब करते हैं शुरू। ओके, सो Robert Greene के ये डेट्स हैं, डेट ऑफ बर्थ ये है, मतलब जस्ट फॉर रेफरेंस है। Robert Greene जो थे, पहली बात तो ये भी एक यूनिवर्सिटी विट है, ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए क्योंकि ये सवाल आता है, which of the following are और वर कॉल्ड यूनिवर्सिटी विट्स। ठीक है, ये सवाल काफ़ी आता है, तो ये सवाल आपको आना चाहिए। ये यूनिवर्सिटी विट है Robert Greene. अभी तक अगर मैं फिर से पुराना रेफरेंस लूँ तो हमने कौन कौन सी यूनिवर्सिटी विट्स पढ़ लिए हैं। हमने जॉन लिली पढ़ लिए हैं, पढ़े, जॉर्ज पील पढ़ लिए हैं, है ना, किड पढ़ लिए हैं, और अब हम क्या पढ़ रहे हैं, ग्रीन। लिली कौन सी यूनिवर्सिटी गए थे? ऑक्सफर्ड। पील कौन सी गए थे? Oxford. Kyd neither Oxford nor Cambridge. Greene Cambridge. ये आप याद रखना कि ग्रीन कैम्ब्रिज गए थे। ठीक है, दूसरी चीज़ ये कि ये लिखते थे प्रोज पास्टोरल्स। प्रोज आपको पता है, प्रोज क्या हुआ? पोएम का उल्टा। पोएम में क्या होता है, राइमिंग स्कीम होगी या फिर मीटर होगा, सो उसमें एक रिदम होगी। प्रोज क्या होता है? एसे फॉर्मेट, या जैसे फॉर एग्जांपल नॉवल भी प्रोज का ही एक पार्ट है। ठीक है, पास्टोरल्स क्या हुआ? पास्टोरल जो है ना वो बेसिकली आपका गाँव की जो भी सीनरी डिपिक्ट करता है वो होता है। जैसे आपको बहुत अच्छे अच्छे हरे लाइक ग्रीन कलर के आपको बड़े अच्छे ग्रासलैंड्स दिख जाएँगे, सुंदर सुंदर पेड़ दिख जाएँगे, बहुत सीरीन होगा, बहुत कामिंग होगा, ये सारी चीज़ें पास्टोरल में होती हैं। ठीक है, तो Robert Greene mostly prose pastorals लिखते थे। इनके जो वर्क्स हैं इनमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्क ये वाला है, इस पर मैं आती हूँ, क्योंकि हम ऑर्डर ऑफ क्रोनोलॉजी में कर रहे हैं इनको भी, नहीं तो मैं सबसे पहले लिखती। ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पर उससे पहले कि हम इस पे आए, let's talk about other works, the names of which you have to remember. बस इतना ही याद करना है कि इनके नाम याद कर लो, ठीक है। डेट्स याद नहीं करनी है। वैसे मैं हर वीडियो में बोलती हूँ, अब मैंने बोलना बंद कर देना है, क्योंकि अगर आप देख रहे हो तो अभी तक आपको पता चल गया होगा कि डेट्स इंपॉर्टेंट नहीं होती। लेकिन ये ज़रूर इंपॉर्टेंट होता है कि आपको बेसिक आइडिया रहे डेट्स का भी। लेकिन वो क्या है ना, जब आप नोट्स बनाओगे ना उस तरीके से वो अपने आप याद हो जाता है, उसको फिर कॉन्शियसली एफर्ट नहीं डालना पड़ता याद करने में, क्योंकि अगर वैसा करने लगोगे ना तब तो हे भगवान, तब तो पता नहीं कैसे याद होता है यार, ठीक है। Mamillia, a mirror or looking glass for ladies of England. Pandosto, this inspired the Winter's Tale. This is a play by Shakespeare. So this brings me to the point that I've already made in the previous video. क्या कि यूनिवर्सिटी विट्स ने शेक्सपियर को बहुत इन्फ्लुएंस किया है। अब देखो विंटर्स टेल है, शेक्सपियर का प्ले है। This has been inspired by Pandosto, the work by Robert Greene, ठीक है। फिर आ जाते हैं Friar Bacon and Friar Bungay. This is also a play and this has inspired Tempest. Tempest is what? Again a play by none other than Shakespeare, ठीक है। तो देख रहे हो यूनिवर्सिटी विट्स कैसे शेक्सपियर को इंस्पायर कर रहे हैं। अब बात यह है कि हम बोल रहे हैं इंस्पिरेशन, ठीक है, शेक्सपियर को इंस्पायर किया, शेक्सपियर ने थोड़ा सा आइडिया लिया and then he build up on that. उन्होंने अच्छे से उस चीज़ को इंसाइट डाली उसमें, उसे इस तरह से प्रेजेंट किया कि ऑडियंस को बहुत पसंद आया शेक्सपियर के वर्क्स, ठीक है। अब ये तो है जो हम सोचते हैं, लेकिन कुछ ऐसे लोग भी होंगे जिन्हें शायद ये चीज़ कॉपिंग लगेगी, जिन्हें लगेगा कि शेक्सपियर ने के आइडियाज ओरिजिनल नहीं थे, उन्होंने बस यूनिवर्सिटी विट्स का जो आइडियाज़ थे वो उन्होंने ले लिए। इसी वजह से Robert Greene जो थे ये विलियम शेक्सपियर को बहुत अच्छे तरीके से अच्छी लाइट में नहीं देखते थे। उन्हें लगता था कि विलियम शेक्सपियर जो है वो बस उन्हें कॉपी करते हैं। अब देखो दो वर्क्स तो यही बता दिए आपको, ठीक है। तो इन्होंने वर्क लिखा Greene's Groat's Worth of Wit Bought with a Million of Repentance. ये जो है 1592 में लिखा है और इसी ईयर में ये passed away also, he passed away in this year. तो ये एक पैम्फलेट है जिसमें इन्होंने विलियम शेक्सपियर को बोला है an upstart crow beautified with our feathers. इस लाइन को ना थोड़ा आगे मैंने डिटेल में लिखा हुआ है, पर अभी के लिए आप ये समझो कि एक तो उन्होंने विलियम शेक्सपियर को या क्रो बुलाया है, ठीक है? और अपस्टार्ट क्रो अपस्टार्ट का मतलब समझते हो आप? अपस्टार्ट होता है कोई ऐसा इंडिविजुअल जो अचानक से you know prominence में आ गया, अचानक से वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है। और you know अचानक से कोई इंपॉर्टेंट हो गया हो तो ये ये पॉजिटिव वर्ड भी हो सकता है। लेकिन अपस्टार्ट जो है, ये एक नेगेटिव वर्क वर्ड है कि कोई बंदा एकदम से फ़ेमस हो गया and now you know he thinks highly of himself और थोड़ा नेगेटिव इमोशंस डाल दो इस टर्म में तो वो होता है upstart so he calls William Shakespeare an upstart crow beautified with our feathers मतलब क्रो जिसको, जो उसकी सुंदरता है ना, वो उनकी अपनी नहीं है। आर आर फेदर्स ग्रीन के फेदर्स are में बाकी यूनिवर्सिटी वर्ड्स भी उन्होंने इंक्लूड किए होंगे, ठीक है? So that is the meaning of this line ये मैंने यहाँ डिटेल में लिखी है, इसको बताऊँगी मैं। So Henry six is a work by Shakespeare जिसमें उन्होंने एक लाइन लिखी है O tiger's heart wrapped in a woman's hide tiger's heart wrapped tiger's heart को कवर किया हुआ है in a woman's hide Greene's groat groats में इसी चीज़ को थोड़ा सा चेंज करते हैं, कहते हैं an upstart crow beautified with our feathers जो मैंने आपको बता दिया कि क्या मतलब है। That with his tiger's heart wrapped in a player's hide तो यहाँ वुमेन्स हाइड था, यहाँ प्लेयर्स हाइड है, ठीक है? Supposes he is as well able to bombast out a blank verse as the best of you so एक तरह से उनको क्रिटिसाइज कर रहे हैं कि कह रहे हैं कि शेक्सपियर को लगता है कि वो बहुत अच्छा ब्लैंक वर्स लिखते हैं, लेकिन ऐसा अपेरेंटली इनके हिसाब से नहीं है, ठीक है? So Greene Robert Greene was बहुत ही सामने सामने he was very much against Shakespeare उन्होंने इस पैम्फलेट में ये चीज़ एकदम एविडेंट कर दी थी कि he did not like Shakespeare for the pure reason कि वो जो थे he was beautified with our feathers उन्होंने कॉपी किया था या इंस्पिरेशन जो उन्होंने ली थी उसको उन्होंने बोला कि उन्होंने कॉपी किया था, उन्हें पसंद नहीं थी ये बात कि उन्होंने उनसे चीज़ें ले ली। ठीक है। अपस्टार्ट क्रो एक टीवी शो भी आया है बाय बेन एल्टन वैसे तो पहले ऐसे सवाल इतने पूछे नहीं जाते थे, पर कुछ टाइम से ना ये थोड़ा सा इंटरेस्ट दिखा रहे हैं नेट वाले इस साइड पे भी। थोड़ा सा इस पे ध्यान रखेंगे। बेन एल्टन ने ये लिखा है आ, मतलब है उनका टीवी शो। फिर आ जाओ Alphonsus king of Aragon this is a tragedy and this is the imitation of Tamburlaine. Tamburlaine is a work by Christopher Marlowe. इनको हम बहुत डिटेल में पढ़ेंगे तब टैम्बरलेन के बारे में भी पढ़ेंगे। ठीक है? सो अभी तक के लिए बस इतना याद रखो। फिर आ जाओ आप Thomas Lodge पे।
Thomas Lodge भी यूनिवर्सिटी विट हैं। फिर से रिवाइज करेंगे अभी हम सारे university wits in order of chronology. अगर आपको लगता है आपको याद है, पॉज करो वीडियो, पहले सोचो एंड फिर क्रॉस चेक करना कि ठीक है कि नहीं है, ठीक है। सबसे पहले कौन से वाले? John Lyly, then Robert Greene, then ओह सॉरी ग्रीन पहले बोल दिया मैंने, I am so sorry. Lyly, Peele, Kyd, Greene and then Lodge. Lyly Oxford, Peele Oxford, Kyd none of them, neither Oxford nor Cambridge, Greene Cambridge, Lodge again Oxford, ठीक है। Thomas Lodge का जो बहुत फेमस वर्क है जो आपको याद होना चाहिए वो है a defence of poetry, music and stage plays. अगर डिफेंस है तो किसी चीज़ के अगेंस्ट डिफेंस होगा, मतलब किसी चीज़ ने तो इनको एनकरेज um, किया होगा ये वर्क लिखने के लिए, जिन्हें डिफेंड, जिसमें इन्हें डिफेंड करना पड़ रहा है poetry, music and stage plays को। आपको मैंने बताया था, आप सोचो ज़रा, वीडियो को पॉज करो और फिर सोचो कि मैंने आपको एक वर्क बताया था जिसने फिलिप सिडनी का अ डिफेंस ऑफ पोएजी या अपोलॉजी फॉर पोएट्री, वो वाला जो वर्क है वो उन्होंने उसी वर्क के अगेंस्ट लिखा था, रिप्लाई में लिखा था। वैसे ही Thomas Lodge ने भी सेम वर्क के रिप्लाई में ये लिखा है, defence of poetry, music and stage plays. So that work is Stephen Gosson's school of abuse, ठीक है, ये वाला। इसमें इन्होंने mother of lies and nurse of abuse करके कुछ फ्रेजेस का यूज़ किया था। कुछ याद आया? नहीं याद आया तो पहले वो वीडियो देखो, फिलिप सिडनी को पढ़ो पहले, फिर आना यहाँ पे, है ना, क्योंकि फिर क्रोनोलॉजी में नहीं चलोगे तो कोई मतलब नहीं है। मैं आपको रिवाइज भी कराऊँगी ना साथ साथ, फिर आपको याद ही नहीं होगा। चलो फिर आ जाओ रोजालिंड पे, ये इनका एक और वर्क है रोजालिंड। अभी आपको बस इतना याद रखो कि रोजालिंड का जो कैरेक्टर है शेक्सपियर ने उठाया है फ्रॉम this work और एज you like it में। ऑल्सो ये आपको अभी याद करना थोड़ा सा डिफिकल्ट लग रहा होगा, पर जब आप एज you like it पढ़ोगे ना, उसमें रोजालिंड मेन कैरेक्टर है, तो फिर आपको ये याद नहीं करना पड़ेगा, फिर आपको सीधा ये याद रह जाएगा कि हाँ एज you like it में रोजालिंड है। रोजालिंड जो है वो अपने आप में एक वर्क है बाय Thomas Lodge, ठीक है। फिर आ जाता है the wounds of civil war, ये है Thomas Lodge का एक और वर्क। इसमें इतना याद रख सकते हो कि मैरियस वर्सेस सुला, क्योंकि क्योंकि टाइटल से बिल्कुल रिलेटेड है ना, तो आपको थोड़ा सा ये ध्यान होना चाहिए। वैसे ये आएगा नहीं, थोड़ा सा ये ध्यान रख लो। Wounds of civil war, civil war किसके बीच में? मारियस एंड सुला, ठीक है। सिविल वॉर क्या होता है?
मतलब ऐसे मेरे दिमाग में आया कि आपको पता है सिविल वॉर क्या होता है? एक चीज़ मैं आपको बता देती हूँ, हो सकता है आपको ये पता हो लेकिन आप एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे हो। अगर आप एक्सप्लेन नहीं कर सकते ना तो पेपर में जो थिंकिंग रिक्वायर्ड होती है ना, हो सकता है इस पेपर में नहीं, कल कोई इंटरव्यू में पूछेंगे, पर आपकी जो बेस बिल्डिंग है ना, फाउंडेशन जो है वो आज बनेगी। आप फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग नहीं करेंगे तो आपकी बिल्डिंग एक लेवल तक ही बनेगी, फिर उससे ऊपर नहीं पहुँच पाएगी। फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग करनी है, हर चीज़ जो आपको नहीं समझ आती है वो कर, वो आपको समझनी है। सिविल वॉर क्या होता है? विद इन, जैसे कंट्रीज़ के केस में क्या होता है, अगर मान लो हमारी कंट्री में, इंडिया में, मैप बनाने का मन कर गया मेरा, समथिंग लाइक this, India ऐसा लगता है हमारी कंट्री में अंदर ही फाइटिंग हो रही है, अगर मान लो दो ग्रुप्स के बीच में, ठीक है, अंदर ही फाइटिंग हो रही है तो उसे सिविल वॉर कहते हैं। मान लो इंडिया की लड़ाई किसी और देश से हो रही है, तब वो सिविल वॉर नहीं है। सिविल वॉर जो है वो अंदर की लड़ाई आ, को कहते हैं, ठीक है। तो within the kingdom, within the country, इस सबको बोलते हैं सिविल वॉर, ठीक है। तो ये हो गए आपके Thomas Lodge. इस लेक्चर में इतना ही पढ़ना है। Robert Greene और Thomas Lodge के बारे में बता दिया, दोनों यूनिवर्सिटी विट्स हैं। अब आपके कुछ यूनिवर्सिटी विट्स और बचे हैं, उसके बाद यूनिवर्सिटी विट्स जो है आपका कंप्लीट हो जाएगा। और इसके लिए इतना ही रिवाइज कर लो अच्छे से और मतलब याद कर लो, और अभी तक जितना पढ़ा है वो सारा याद करो, फिर अगले लेक्चर पे आना, ठीक है। नहीं तो कोई फ़ायदा नहीं है, मैं पढ़ाती जाऊंगी आपको नहीं समझ आएगा, समझ भी आएगा तो रिवाइज़ नहीं होगा। जैसे मैं आपको रिवाइज़ करा रही हूँ ना, इससे बहुत लॉन्ग टर्म के लिए याद रहता है। लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए तब याद रखोगे अगर आपने पीछे पढ़ा होगा अच्छे से क्रोनोलॉजी, तब आपको एकदम वो फिट होता जाएगा दिमाग में कि हाँ वो पहले पढ़ा था, ये पढ़ा था, अब ये पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो वो कनेक्ट कर करके पढ़ना है, लेकिन वो तभी होगा अगर आपने पीछे के लेक्चर्स देखे होंगे। चलो ठीक है, ये हो गया। अब अगले में पढ़ेंगे हम जॉर्ज चैपमैन, है ना। अब जॉर्ज चैपमैन को बहुत लोग उसमें पढ़ाते हैं जैकोबियन में, पढ़ तो आप किसी में भी सकते हो, कभी सवाल तो ये पूछने नहीं वाले हैं नेट वाले कि हाँ बताओ जैकोबियन एज में थी कि एलिजाबेथन एज में, सबको पता है कि ये ब्रिंक पे थे, तो दोनों में से किसी में भी आप इनको प्लेस कर सकते हो, तो वो कोई बात नहीं है, उतनी कोई दिक्कत नहीं होती। पर हम क्रोनोलॉजी के हिसाब से डेट ऑफ बर्थ से चल रहे हैं, तो अभी हम जॉर्ज चैपमैन पढ़ेंगे, ठीक है। तो इससे पहले कि मैं जॉर्ज चैपमैन पढ़ाऊँ, आप प्लीज़ ये अच्छे से याद कर लेना। कोई डाउट होगा, कुछ भी है पूछ लेना, कोई आपको लगता है कुछ समझ नहीं आया, जो भी है वो आप कमेंट्स में लिख सकते हो, I will answer to that, ठीक है। All right then, bye bye, take care.